नमस्कार, Twin One Unconditional Spiritual Love and Light channel पर मैं उषा किरण पॉल आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज की ये जो वीडियो है इसमें Spirit Guides के बारे में आपको अवेयर कराया जा रहा है। हालांकि एक बार पहले भी मैंने इसके ऊपर एक छोटी सी वीडियो बनाई है। आज की ये वीडियो भी बहुत छोटी सी ही है, आ, बस व्यूअर्स की हेल्प के लिए दोबारा से आपको अवेयर कराया जा रहा है। बहुत सारे लोग जो मेरी ही सोल फैमिली के मेंबर हैं, चाहे वो इस चैनल से कनेक्टेड हों या ना हों, आ, मेरे कहने का अर्थ है कि बहुत सारे लोग जो मेरे जैसे ही हैं, जो ये जान नहीं पाते हैं कि आखिर उनकी लाइफ में ये सब चल क्या रहा है और ये सब जो हो रहा है उसके पीछे रीज़न क्या है। उनसे स्पिरिट गाइड कनेक्ट होते हैं, एंजल्स, एनिमल स्पिरिट्स, फेयरीज और उनके एंसेस्टर्स कनेक्ट होकर उन्हें हेल्प करते हैं, लेकिन वो ये जान ही नहीं पाते हैं। और जब उन्हें पता चलता है तब तक उनके पास टाइम बहुत ज़्यादा कम होता है। अगर मैं अपनी बात कहूँ तो आ, मुझे ये twenty to twenty three, in between twenty to twenty three अपने बारे में इस आ, तरफ ये मेरा रास्ता है, रुझान है, मुझे पता चल गया था, लेकिन कम्प्लीटली अपना ट्रुथ नहीं पता चला था। बस जो मैं जान पाई थी ये कि जो मेरी लाइन है वो बाकियों से थोड़ी सी डिफरेंट है, क्योंकि मेरे शौक़, मेरी बिहेवियर, मेरी आदतें और मेरी लाइफ में होने वाली घटनाएं बाकियों से डिफरेंट, बिहेवियर बाकियों से बिल्कुल डिफरेंट। मिक्सअप होने की कोशिश बहुत बार की, लेकिन उन लोगों की बातें मेरी समझ में नहीं आई और मेरी बातें उन लोगों की समझ में नहीं आई। It means कि हम लोगों की लाइफ के एक्सपीरियंस भी बहुत डिफरेंट होते हैं। अगर हम किसी से शेयर भी करना चाहें तो इजीली कोई इस ट्रुथ को एक्सेप्ट नहीं कर पाता है। यही रीज़न है कि हम जब तक अपनी सोल फैमिली से कनेक्ट नहीं होते तब तक हम अपने आप को अलोन फील करते हैं। और एक बार जब हम अपनी सोल फैमिली से कनेक्ट हो जाते हैं, मीन्स अपने ही जैसे लोगों के साथ हमारा कनेक्शन हो जाता है, तो हम बहुत तेज़ी से ग्रो करते हैं। इसीलिए बार बार आपको ये एडवाइस दी जा रही है कि आप जैसे हैं वैसे अपने आप को एक्सेप्ट कीजिए। मैं यहाँ बिना किसी भी व्यूअर का नाम लिए, क्योंकि इस वीडियो को बनाने का मेन रीज़न ही यही था कि भाई आपकी लाइफ में बार बार अगर इस तरीके से हो रहा है तो आप अपने आप को पहचानिए और अपने ट्रुथ को एक्सेप्ट कीजिए कि आप बाकी लोगों से थोड़े से अलग हैं, आपकी लाइफ भी बाकियों से अलग है। बाकी लोग अपने लिए जीने के लिए आते हैं, लेकिन आप अपने लिए नहीं, दूसरों के लिए आते हैं। मीन्स आप मास में लोगों के लिए भेजे गए हैं, आप बहुत सारे लोगों की हेल्प के लिए यहाँ भेजे गए हैं और जब तक आप ये टास्क नहीं करेंगे, आपको हीलिंग का टास्क दिया गया है, आपको प्रोटेक्शन का टास्क दिया गया है और जब तक आप ये अपने टास्क नहीं करेंगे, ये सिर्फ मैंने एग्जांपल दिए, इसके अलावा भी और बहुत सारे टास्क हैं, तो तब तक आप ग्रो नहीं कर पाएंगे, आप पेन और सफरिंग में ही रहेंगे। यहाँ एक चीज़ और मैं बोलना चाहूँगी, कुछ व्यूअर्स बिना मेरी वीडियोस को ध्यान से सुने सिर्फ किसी एक वीडियो को देखकर अपनी राय बना लेते हैं और मेरे लिए इतने प्यारे कमेंट्स डालते हैं कि मुझे कहना पड़ता है कि आप पहले मेरी बाकी वीडियो सुनिए, उसके बाद आप ऐसा कोई कमेंट मेरे लिए लिखिए। आ, कल की वीडियोस में भी एक कमेंट मेरे पास आया, मीन्स प्रीवियस वीडियो के ऊपर किसी व्यूअर ने कमेंट किया और उनको रिप्लाई मैंने तुरंत दे दिया, लेकिन अब यहाँ मैं आप सभी को अवेयर कर रही हूँ कि जो भी मेरी वीडियोस को फ़र्स्ट टाइम देखती हैं और उनको मेरी वीडियो सही से समझ नहीं आती हैं, क्योंकि उस कमेंट उस कमेंट में ऐसे लिखा हुआ था कि आपकी वास्तव में नॉलेज बहुत ज़्यादा डीप है, मीन्स पॉजिटिव था, लेकिन उसके बाद जो भी लिखा था वो कुछ ऐसा था जो अनबियरेबल है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि कोई भी कमेंट डालने से पहले, मैं ये नहीं कहती कि आप मेरी कमियां मत बताइए, मोस्ट welcome अगर आपको ये लगता है कि हाँ इन वीडियोस के माध्यम से कुछ ऐसा है जिसमें कहीं कोई कमी रह गई है, तो बिल्कुल मुझे सजेस्ट कीजिए, मुझे अवेयर कीजिए। लेकिन आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं दोबारा बता दूं कि ये वीडियोस के ऊपर मेरा कोई कंट्रोल नहीं है, ये वही विज़डम आप तक पहुंचती है जिस विज़डम की रिक्वायरमेंट किसी न किसी व्यूअर को होती है। मीन्स किसी एक दो पर्सन को नहीं, मीन्स जिन भी लोगों को उस विज़डम की ज़रूरत होती है वही वीडियोस मेरे थ्रू बनवाए जाते हैं। मैं कम्प्लीटली अपने आप को डिवाइन को सरेंडर कर चुकी हूँ।
फिर भी आप लोगों के कई बार बीच में ऐसे कमेंट्स आ जाते हैं तो मुझे हँसी भी आती है और हैरानी भी होती है कि आप पहले बाकी वीडियोस देखिए, उसके बाद कमेंट कीजिए। अब दूसरा आ, मैं उन सभी व्यूअर्स की दिल से बहुत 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 थैंकफुल हूँ जो इन वीडियोस को देखकर अपनी हेल्प अपने आप कर पा रहे हैं। आपके इतने अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे कमेंट्स और मेल्स पढ़कर मुझे बहुत खुशी होती है और ये तसल्ली होती है कि जितना परेशान मैं अपनी लाइफ में हुई आप लोग नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि आपको प्रॉपर गाइडेंस किसी ना किसी माध्यम से मिल रही है। कुछ गाइडेंस आप मेरे चैनल के माध्यम से पाते हैं, कुछ बाकी चैनल्स के माध्यम से पाते हैं। अब वो आपके ऊपर है कि आप कितना इन गाइडेंस का बेनिफिट उठा सकते हैं। अब वापस आते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। स्पिरिट गाइड में बहुत आ, अगर मैं सिंपल शब्दों में इसको बोलूं तो एक सोल की हेल्प के लिए जिन भी higher ascended souls, animal spirits, हमारे एंसेस्टर्स, एंजल्स, आर्कएंजल्स, फेरीज या कोई भी वो डिवाइन फॉर्म जो हमें आगे बढ़ने में हेल्प करती है किसी भी रूप में, वो सब हमारे लिए ब्लेसिंग्स हैं और हमारे Spirit Guides हैं। किसी एक सोल के more than one spirit guides हो सकते हैं। अब यहाँ क्वेश्चन है कि पता कैसे चले कि हमारी सोल के कितने Spirit Guides हैं? तो आपके आंसर में मैं ये कहूँगी कि जितनी असेंडेड सोल्स, जितनी असेंडेड सोल उतने ज़्यादा Spirit Guides होते हैं। जो टाइम टू टाइम अवेयर करते हैं उतने ही ज़्यादा उनको लेसन्स रिकॉल करने पड़ते हैं और उनकी लर्निंग्स भी करनी पड़ती है, क्योंकि उन सभी लेसन्स को उन्हें आगे आने वाले टाइम में अपनी सोल फैमिली और ह्यूमैनिटी को सर्व करना है। तो जिस तरीके की आपकी सोल ने कॉन्ट्रैक्ट किया है उस तरीके के ही आप सोल टास्क लेकर आते हैं। इस अर्थ पर आने वाली हर एक सोल, बहुत ध्यान से सुनिएगा कि इस अर्थ पर आने वाली हर एक सोल का मिनिमम वन स्पिरिट गाइड ज़रूर होता है। ये तो मैंने मिनिमम कहा है।
नॉर्मली कितनी भी छोटी सोल हो उसके दो होते ही होते हैं, लेकिन अपवाद हर जगह है, इसीलिए मैंने मिनिमम वन बोला है। और आपके more than one spirit guides होते हैं, वो आपको बार बार हेल्प करते हैं। कब हेल्प करते हैं? जब आप बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन में होते हैं तो वो किसी भी माध्यम से आपकी हेल्प करते हैं। कभी वो एनिमल फॉर्म में आपको हेल्प करते हैं, मैसेज देने के लिए आते हैं। कभी वो ह्यूमन फॉर्म में आपकी हेल्प करते हैं, कभी वो एंसेस्टर्स के रूप में आपकी हेल्प करते हैं, आपको विजन्स के थ्रू, ड्रीम्स के थ्रू आपको मैसेज देते हैं और आपको उन मैसेज को डिकोड करना पड़ता है। यहाँ मैं कहूँगी कि वैसे तो सपने सभी के लिए बहुत इम्पोर्टेंट हैं, लेकिन जो हम जैसे सोल फैमिली मेंबर्स हैं, जो या तो स्पेशल किसी स्पिरिचुअल जर्नी में है, मैं यहाँ किसी एक स्पेसिफिक स्पिरिचुअल जर्नी की बात नहीं कर रही हूँ, मैं सभी स्पिरिचुअल जर्नीज़ की बात कर रही हूँ। और हर सोल कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में स्पिरिचुअलिटी से जुड़ी होती है, कुछ कम कुछ ज़्यादा। कुछ लोगों की शुरुआत होती है और कुछ लोगों को एकदम शौक लगता है। तो आप किसी भी स्पिरिचुअल जर्नी में हैं, आपको हेल्प की ज़रूरत होती है और वहाँ आपको ये जो आपके Spirit Guides हैं वो हेल्प करते हैं। कई लोगों के जो Spirit Guides हैं वो उन एनिमल्स के रूप में, जब वो ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा अकेले हो जाते हैं तो कोई ना कोई एक एनिमल आकर उनकी हेल्प करता है और उनके उस लोनलीनेस को दूर करता है। It means कि जो एनिमल्स हैं वो भी हमें हेल्प करते हैं, हमें मैसेज देते हैं, हमें ज़िंदगी के लेसन सिखाते हैं। ये हमारे ऊपर है कि हम किस तरीके से ज़िंदगी से कितना सीख पाते हैं, क्योंकि ये जो थ्री डी वर्ल्ड है जिसे हम अर्थ प्लेन बोलते हैं, ये जो दुनिया है जिसे माया की दुनिया कहा जाता है, ये हमारा लर्निंग स्कूल है और यहाँ हम स्कूल में लर्न करने आए हैं। यहाँ मैं एग्ज़ाम्पल दूंगी कि जैसे आप अपने किसी भी टाइम में स्कूल में गए हैं तो आपने देखा होगा कि कितने सारे बच्चे स्कूल में पढ़ने आते हैं, लेकिन उनमें से हर कोई बच्चा हेड गर्ल या हेड बॉय नहीं होता।
हर कोई बच्चा मॉनिटर नहीं होता, हर कोई बच्चा टॉपर नहीं होता। कितने सारे बच्चे आते हैं और स्कूल पास आउट होकर जाते हैं। वो नर्सरी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के आपने जितने भी एक्सपीरियंस किए होते हैं वो हर इंडिविजुअल सोल का डिफरेंट होता है। बट कुछ सोल्स ऐसी होती हैं कि वो सिर्फ और सिर्फ अपनी लाइफ नहीं जीते, वो एक फेमस पर्सनैलिटी के रूप में उभर कर सामने आते हैं। ठीक ऐसे ही इस अर्थ प्लेन पर भी होता है कि जो स्पेशल सोल्स होती हैं उन्हें स्पेशल टास्क दिया जाता है। जहाँ नॉर्मल सोल ये सोचती है कि उसका बर्थ सिर्फ यहाँ पर एक अच्छा सा मकान बनाने के लिए, नेम फेम पाने के लिए हुआ है कि चार लोग बिरादरी में उसे पहचान पाएँ, वहीं जो स्पेशल सोल्स होती हैं उनका सोल टास्क बहुत ज़्यादा बड़ा होता है। वहाँ वो सिर्फ अपने लिए नहीं आती, वो यहाँ पर अपनी ग्रोथ के साथ साथ और ना जाने कितने लोगों की, कितने सोल्स की ग्रोथ में हेल्प करती हैं। और ये जो हमारे Spirit Guides होते हैं ये टाइम टू टाइम हमें वही हमारा लेसन लर्न कराने के लिए, रिमाइंड कराने के लिए हमारी लाइफ में आते हैं, जो हमें आगे जाकर बाकी लोगों को सर्व करना है। उस सर्विस को हमें लोगों को देना है जिस सर्विस के लिए हमें यहाँ भेजा गया है। अगर हम उसको एक्सेप्ट करने से मना करते हैं तो बार-बार वो चीज़ हमारे साथ, वो पैटर्न्स हमारे साथ रिपीट होते हैं जिन्हें हम एक्सेप्ट करने से मना करते हैं। यहाँ पर मैं सिर्फ़ और सिर्फ अपनी ही बात नहीं कर रही हूँ, क्योंकि मेरी लाइफ में मैंने अपने इस वाली लाइफ को या इस वाले रूप को कि आज मैं आप लोगों को अपने एक्सपीरियंस से हेल्प कर रही हूँ, अपनी इस जर्नी को मैं एक्सेप्ट करने के लिए तैयार ही नहीं थी। लेकिन ज़िंदगी ने मुझे उस मोड़ पर ला दिया कि मुझे ना चाहते हुए आप लोगों से इंटरेक्ट करना पड़ा। यहाँ पर मेरे जैसी और भी हाईली असेंडेड सोल्स हैं जो गुमनामी में हैं, सामने आना नहीं चाहती। उनमें से कुछ को मैं जानती हूँ जो वास्तव में हाईली असेंडेड सोल हैं, लेकिन जब भी उन्हें रिकॉल कराया जाता है तो वो एक ही जवाब देते हैं कि हम साधारण ज़िंदगी जीना चाहते हैं, हमें इससे दूर रखो।
और बार-बार उनकी ज़िंदगी में एक्सपीरियंस दिए जाते हैं कि आप यहाँ सिर्फ़ और सिर्फ अपने लिए नहीं आए हैं कि आपके लिए एक सुंदर सा घर हो, एक अच्छा सा हस्बैंड हो, प्यारा सा बच्चा हो, आप बहुत बड़ा सा घर बनाएं, बहुत फेमस हो जाएं, इतने के लिए आप नहीं आए हो। आप लोगों का पेन दूर करने के लिए आए हो, लोगों को हेल्प करने के लिए आए हो। आपकी लाइफ से बहुत सारे लोगों की लाइफ इन्फ्लुएंस होने वाली है और इसीलिए आपको ये पेन, ये सफरिंग से निकाला गया है, जिससे कि आप उन्हें ये लेसन सिखा सको कि कोई भी पेन इतना बड़ा नहीं है कि उससे निकला ना जा सके। और ये जो Spirit Guides हैं ये बार-बार आपको ये रिमाइंड कराते रहते हैं जब तक कि आप इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर लेते। मैं यहाँ किसी का नाम लेकर उसे परेशान करना नहीं चाहती, बट इतनी रिक्वेस्ट मैं ज़रूर करूँगी कि जिस भी सोल तक, डिवाइन सोल तक ये वीडियो जाती है और उसमें मेरी तरह साइकिक एबिलिटीज़ हैं और उसके पास ह्यूमैनिटी को सर्व करने के लिए बहुत कुछ है अपने एक्सपीरियंस के थ्रू, तो उनसे मेरी हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ सामने आइए और ह्यूमैनिटी को सर्व कीजिए, अपनी सर्विस दीजिए, क्योंकि यहाँ आप इन एबिलिटीज़ को लेकर आए हैं अपने लिए नहीं, दूसरों के लिए। एक अच्छा कुक सिर्फ अपने लिए खाना बनाएगा तो वो आत्मसंतुष्टि पाएगा, लेकिन जहाँ वो बहुत सारे लोगों के लिए खाना बनाएगा तो वो सर्विस, वो कितने सारे लोग उसके हाथ का अच्छा खाना, स्वादिष्ट खाना खा पाएंगे। एक टैलेंटेड पर्सन जिसके अंदर टैलेंट है, वो उस टैलेंट को अगर बाकियों को सिखाने के लिए यूज़ करता है तो कितने सारे लोग उस टैलेंट को सीख पाएंगे। ऐसे ही हम एक दूसरे से जुड़ते चले जाते हैं। आ, एक चीज़ और मैं क्लियर कर दूं यहाँ पर कि ये जो Spirit Guides हैं ये ज़्यादातर आपके ड्रीम्स के थ्रू और विजन्स के थ्रू आपसे कनेक्ट करते हैं। आपको ड्रीम्स में, विजन्स में सिंबल नज़र आएंगे और नेचर के थ्रू आपसे बहुत ज़्यादा कनेक्ट करते हैं। अचानक से आपको नेचर में जाने के बाद एकदम आहा मोमेंट में कोई ट्रिक आएगी, अचानक से जो आइडिया आपके दिमाग में आ रहा है वो ये आपके Spirit Guides ही आपको सपोर्ट कर रहे हैं और उस तरफ जाने के लिए आपको कह रहे हैं। यही रीज़न है कि एक छोटा सा आइडिया किसी भी पर्सन की लाइफ चेंज कर देता है। इसीलिए हमें अपने ड्रीम्स, अपने विज़न के साथ साथ नेचर, अपने आहा मोमेंट, सडन आंसर या सडन क्वेश्चन, इन सब बातों पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी।
मेरी इस वीडियो को बहुत ज़्यादा ध्यान से, प्यार से देखने के लिए, सुनने के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद। और दोबारा मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जो भी आपके अंदर टैलेंट है उसे सामने लेकर आइए। धन्यवाद।